जय हिंद जवानों, कैसे हैं आप सभी। तो सामान्य Hindi से एक और उपयोगी प्रैक्टिस सेट आप सभी के लिए। दोस्तों MOCK TEST नंबर है इसका 10। इससे पहले यदि आपने 9 MOCK TEST हमारे नहीं देखे हैं तो बिल्कुल देखिएगा दोस्तों। प्रत्येक में 50 क्वेश्चन आप सभी को कराए गए हैं, यानी कहने का मतलब इससे पहले नौ पंजे पैंतालीस यानी कि साढ़े चार सौ क्वेश्चन हम Hindi से दोस्तों कवर कर चुके हैं। प्रत्येक दिन मैं आप सभी के लिए 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का MOCK TEST लगाता हूं। दोस्तों इसे टाइप करने में, लिखने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो मैं अपने सभी फ्रेंडों से अनुरोध करूंगा जो भी इस वीडियो को देखे वो कृपया करके 10 दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें, ठीक है। टाइम रहेगा 20 मिनट के अप्रॉक्स, इसका 50 क्वेश्चन दोस्तों हमें कंप्लीट करने हैं। pdf चाहिए ना आपको इसकी, भाई हमें तो बाद में कर लेना, आपका यही मूड करता है ना कि भाई इतनी लंबी वीडियो हम कैसे देखें। देखिएगा दोस्तों वीडियो अगर आपको देखना है, आगे तक जाना है तो जाइए, ठीक है, वरना अगर आपको लगता है कि भाई नहीं नहीं हमको तो MOCK TEST ही हल करना सीधे सीधे, तो सीधी मतलब सीधी आप फिर pdf डाउनलोड कर लीजिए। pdf डाउनलोड करिए, उसके नीचे ही आंसर आपको दे रखे हैं। सबसे पहले आप इसे हल करिएगा, 20 मिनट का टाइम लगाकर हल कर लीजिएगा, और हल करने के बाद में आंसर नीचे है, मैच कर लीजिएगा अपना, ठीक है। और कोई भी दोस्तों चीटिंग ना करे और अपना स्कोर जरूर बता दीजिएगा आकर लौट कर कमेंट करके हमें, ताकि हमें भी पता लगे ना कि भाई आपके कितने आए हैं। पचास, पचास क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपको एक नंबर का मानना है तो अपने मार्क्स बता दीजिएगा पचास नंबर आए हैं मेरे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आप सभी से थोड़ा सा अनुरोध है, प्लीज़ सब्सक्राइब एंड सपोर्ट, ठीक है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, उपसर्ग, तत्सम शब्द और Hindi के प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा है। उपसर्ग, तत्सम और Hindi के प्रत्यय से, इनमें से एक शब्द निर्मित है, वो शब्द कौन सा है। बहुत उपयोगी क्वेश्चन है दोस्तों। प्रत्येक के लिए मैं आपको 5 सेकंड का समय ही दूंगा बस। तो राइट आंसर दोस्तों इसके लिए रहेगा कुरीतियों, यानी कि सी ऑप्शन सही है। यदि आपने सी लगाया है तो भाई सही है, बाद बाकी सारे ऑप्शंस गलत हैं। डिस मतलब विंडो चेंज कर लूँ मैं इसकी, ये वाली विंडो काफ़ी अच्छी रहती है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 2, अनु उपसर्ग का उदाहरण है। तो अनु उपसर्ग का इनमें से कौन सा उदाहरण है? याद रखिएगा ये छोटा वाला अनु है तो अब छोटा वाला ही मत लगा दीजिएगा, ठीक है। छोटा जो ऊ दिख रहा है ना, ये, ये बड़े ऊ में परिवर्तित हो जाएगा, ये मैं इसमें तो सभी में कैसा छोटा तो ये नहीं होंगे, ये हो जाएगा अनु प्लस दित, यानी कि अनु उपसर्ग इसमें ही लगा हुआ ए वाले ऑप्शन में, ठीक है। बाद बाकी सभी में गलत है, तो ए ऑप्शन सही है भाई मेरे इसमें। नेक्स्ट वन क्वेश्चन नंबर 3, अब उपसर्ग का प्रयोग किस अर्थ में नहीं होगा, ठीक है, किस अर्थ में, इनमें से किस में दोस्तों ऐसा होगा, किसके अर्थ में अब उपसर्ग प्रयोग नहीं होगा। उपसर्ग दोस्तों क्या होते हैं, जो किसी वाक्य में आगे जुड़े, और प्रत्यय क्या होते हैं जो, जो किसी वाक्य में दोस्तों पीछे जुड़े, ठीक है। तो अब उपसर्ग का प्रयोग किस अर्थ में नहीं होता।
तो तीसरा नंबर है दोस्तों अवहीन, ठीक है, इसमें दोस्तों नहीं होता अब बुरा, ठीक है, अब हीन, अब पास, अब नीचे, ठीक है, अब पास है, अब नीचे है, अब बुरा है, अब हीन, तो हीन बिल्कुल यहाँ पर दोस्तों गलत है, बी ऑप्शन इसका गलत था, ठीक है, इसमें दोस्तों अब उपसर्ग का प्रयोग इस अर्थ में नहीं होगा। प्र उपसर्ग से निर्मित शब्द कौन सा है इनमें से बताना। प्र, प्र उपसर्ग से निर्मित शब्द कौन सा है, ध्यान से दीजिएगा। चौथे नंबर का दोस्तों राइट आंसर है प्र प्लस योग, यानी कि प्रयोग, डी ऑप्शन। ये प्रति प्लस कूल है, ये प्रा है, ठीक है, और ये प्रसन्न जो है दोस्तों ये प्र प्लस सन, ठीक है, तो इसमें भी प्र उपसर्ग नहीं है, केवल लास्ट वाले में, डी वाले में। नेक्स्ट नंबर, निम्न शब्दों में से उपसर्ग रहित शब्द, यानी कि जिसमें उपसर्ग नहीं है, ठीक है, यदि आपने उपसर्ग अच्छे से पढ़े हैं तो पहचान लोगे आपके कौन से में उपसर्ग नहीं है। व्या प्लस कुल, प्र प्लस खर, प्रति प्लस छा, ठीक है, यानी अघी जो है दोस्तों ऐसा बिल्कुल ये इस उपसर्ग रहित शब्द है, इसमें उपसर्ग नहीं है, तो सी ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट वन ट्राई कीजिएगा, इनमें से किस शब्द में ना उपसर्ग नहीं जुड़ा हुआ है? तो नहीं जुड़ा हुआ है ना उपसर्ग, ना खुश, नाजुक, ना लायक, ना पसंद। ना खुश, ना खुश है भाई, वो तो खुश नहीं है, ना लायक, वो नालायक है, ना पसंद है मुझे वो, तो फिर क्या बच गया? बी बच गया, यानी नाजुक, इसमें दोस्तों ना उपसर्ग नहीं है, तो बी ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, जो कोई शब्द नहीं होता है, अभाव या नहीं, ठीक है, अभाव या नहीं अर्थ वैशिष्ट्य बताने वाला उपसर्ग कौन सा है? अभाव या नहीं यानी कमी या नहीं, ठीक है, और वैशिष्ट्य अर्थ बताने वाला उपसर्ग कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सेवन। दोस्तों यदि आपने लगाया है ए ऑप्शन ए को तो बिल्कुल सही है, बाद बाकी सारे ऑप्शंस दोस्तों गलत हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट, इनमें से किस शब्द में आ उपसर्ग नहीं जुड़ा हुआ है? ये ऐसे क्वेश्चन UP police यूपीएसआई में पूछे जाते हैं। इनमें से किस शब्द में आ उपसर्ग नहीं जुड़ा हुआ है? क्वेश्चन नंबर एट, देखिएगा जल्दी से बताइएगा। तो राइट आंसर दोस्तों इसका रहेगा आठवें नंबर का बिल्कुल सही आंसर है डी ऑप्शन, ला जवाब, ठीक है, इसमें नहीं है। जय शब्द का विलोम बनाने के लिए इनमें से कौन सा शब्द प्रयोग में लाना होगा? जय, किसी की जय हो गई भी और इसका विलोम बनाना, जय हुई है तो उस पर दोस्तों क्या विलोम शब्द बनाना है इसका, जल्दी से बताइए। तो नाइन नंबर राइट आंसर रहेगा दोस्तों डी ऑप्शन, ठीक है। यानी कि जय शब्द का विलोम बनाने के लिए इनमें से कौन सा उपयुक्त उपसर्ग होगा? तो पर प्लस जय यानी कि पराजय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां नंबर, इनमें से किस शब्द में एक से अधिक उपसर्ग नहीं जुड़े हुए हैं? तो दसवां नंबर, किस शब्द में एक से अधिक उपसर्ग नहीं जुड़े हुए हैं? तो राइट आंसर दोस्तों इसका अवहेलना, यानी कि ए ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है। नेक्स्ट नंबर, अगला क्वेश्चन, वह शब्द बताइए जिसमें संधि तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है। ध्वंसावशेषो, यानी कि बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, लय प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा है? लय प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा है? कम प्लस लय यानी कि कमल, यानी कि सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राघव शब्द में प्रत्यय है। तो राघव शब्द में दोस्तों आपको प्रत्यय बताना है। राइट आंसर है ए, यानी कि बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा अगला, नीचे दिए गए विकल्पों में से कोई एक शब्द के अंत में भिन्न प्रत्यय है, उसका विकल्प क्या है? यानी कि इन चारों में प्रत्यय एक में भिन्न है, तीन में समान है, तो कौन सा है? देखिएगा इसमें एक प्रत्यय, इसमें एक, इसमें एक, ये यानी कि इच्छुक, यानी इसमें दोस्तों अलग प्रत्यय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस शब्द में नी प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? किस शब्द में नी प्रत्यय है? मोर प्लस नी, यानी कि मोरनी, सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, इनमें से प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है, किसमें प्रत्यय नहीं है? तो राइट आंसर है दोस्तों प्रत्यय नहीं है विवाद में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस शब्द में इत प्रत्यय प्रयुक्त नहीं हुआ है? इत, कलंकित यानी इत, इंसानियत, ठीक है, और आनंदित यानी कि इत प्रत्यय बताना। इसमें दोस्तों देखिएगा नियत यानी इत, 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 और इसमें दोस्तों कलंकित यानी कित आ रहा है इसमें, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है। सत्रहवें नंबर का, सॉरी सत्रहवें नंबर का दोस्तों आएगा इंसानियत, यत आ रहा है इसमें, और इसमें इतारा, इसमें इतारा, इसमें इतारा, पुष्पित, ठीक, कलंकित, इतारा, ठीक है, इंसानियत, यत आ रहा है इसमें, तो इसमें लिए बी ऑप्शन सही है इसका, ए नहीं। अगला क्वेश्चन, आवट प्रत्यय में कौन सा शब्द नहीं बना है? आवट प्रत्यय इनमें से किस में नहीं लगा?
तो राइट आंसर दोस्तों गुर्राहट, यानी इसमें आ, आहट लगा हुआ है, आवट नहीं है, तो ए ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ई प्रत्यय योग से बना शब्द नहीं है। ई प्रत्यय योग से शब्द जो है कौन सा नहीं बना इनमें से? ई प्रत्यय किसमें नहीं है? तो राइट ऑप्शन है दोस्तों आदरणीय, आदरणीय। अगला क्वेश्चन, कालीमा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। कालीमा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? राइट आंसर है ईमा, यानी कि बी ऑप्शन सही है इसके लिए। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में अधिकरण तत्पुरुष समास है? तो किस क्रम में अधिकरण तत्पुरुष समास है? राइट आंसर है दोस्तों अश्वारोही में, ठीक है, यानी अश्व तत्पुरुष समास का मतलब है संधि विच्छेद होगा, अधिकरण यानी किसी के अधिकरण में हो तो अश्वरोही, अश्व जो है उसके चलाने वाले यानी अश्वारोही के दोस्तों बिल्कुल अधिकरण में है। अगला देखिएगा नेक्स्ट, जिस शब्द का कोई भी खंड प्रधान नहीं होता अपितु उसका अन्य अर्थ निकलता है तो उसे कौन सा समास कहते हैं? जो किसी तीसरे की तरफ इशारा करे उसे क्या कहते हैं दोस्तों? बहुव्रीहि समास कहते हैं, ठीक है, यानी दशानन, दशानन का मतलब रावण, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, किस क्रम में समास का सही प्रयोग हुआ है? तो राइट आंसर है इसका सी ऑप्शन, कनक है जो लता। याव जीवन में कौन सा समास है? हाथों हाथ, दिनों दिन, रातों रात, याव जीवन, यथाशक्ति, यथासंभव, इनमें कौन सा समास होता है? अव्ययीभाव समास। तो इसमें भी कौन सा? याव जीवन में अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट, किस क्रम में बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? ट्वेंटी फाइव नंबर, तो राइट आंसर है देशवासी, सी ऑप्शन। नेक्स्ट अगला देखिएगा, चिड़ मतलब चिड़िया मार, पॉकेट मार, इनमें कौन सा समास होता है? चिड़िया मार में कौन सा समास है? यानी चिड़िया को मार, तो चिड़िया को मार, अब देख लीजिए कौन सा हो गया, कर्ता ने कर्म को, यानी कि कर्म तत्पुरुष समास, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट वन ट्वेंटी सेवन, किस क्रम में कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है? सत्ताईस नंबर, किस क्रम में कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है? सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, राइट आंसर है जग बीती, ठीक है, यानी कर्मधारय समास दोस्तों इसमें नहीं है जग बीती में, जग पर बीती इसमें दोस्तों अधिकरण हो जाएगा। निर्विकार में कौन सा समास है?
तो राइट आंसर है दोस्तों अव्ययीभाव समास, यानी ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, वज्र देह में कौन सा समास है? उनतीस नंबर क्वेश्चन, वज्र देह में कौन सा समास है? वज्र है जो देह, यानी वज्र के समान है जो देह, यानी कि कर्मधारय समास, सी ऑप्शन। नेक्स्ट वन, किस शब्द में द्विगु समास है, यानी संख्या वाला आंकड़ा किसमें है इनमें से? तो राइट आंसर दोस्तों दोपहर, यानी कि दो का आंकड़ा आ रहा है, तो जिसमें भी संख्या आए उसमें द्विगु होता है। नेक्स्ट, राम कलम से लिखता है, इस वाक्य में कर्ता के अतिरिक्त और कौन सा कारक है? कलम से लिखता है, कर्ता ने कर्म को करण से, यानी कि से से लिखता, तो कलम से लिखता, यानी कि कौन सा हो गया? करण कारक। ए ऑप्शन सही है भाई। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर, रमेश जयपुर से दिल्ली जा रहा है, वाक्य में कौन सा कारक है? जयपुर से दिल्ली जा रहा, फिर वो तो अलग हो रहा ना, अलगाव वाली बात हो रही है, दूर जा रहा, तो कौन सा हो जाएगा दूर जाने के लिए? अपादान कारक, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी थ्री, पीयूष राम को पीट रहा है, इसमें कौन सा कारक है? पीयूष राम को पीट रहा है, कर्ता ने कर्म को, यानी पीयूष राम को, तो तैतीस नंबर का राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा, ठीक है। तो किसके द्वारा, ध्यान रखिएगा इसमें थोड़ा आप गलती मत करिएगा, पीयूष राम को पीट रहा है, यानी कर्ता किसको पीट रहा, कर्ता इसमें दोस्तों किसको पीट रहा भाई, राम को पीट रहा पीयूष, तो इसमें कौन सा कारक है दोस्तों? कर्ता कारक हो जाएगा, बी ऑप्शन सही रहेगा इसका, ठीक है। तैतीस नंबर का बी ऑप्शन गलत मत लगाइएगा भाई। अगला क्वेश्चन, पूजा को नौकरी नहीं करनी है, इसमें जो रेखांकित भाग है दोस्तों इसमें कारक कौन सा है? पूजा को नौकरी नहीं करनी है भाई, पूजा को नौकरी नहीं करनी है, इसमें कौन सा कारक है भाई? पूजा को, यानी पूजा को, को आ रहा है, तो इसमें कौन सा कर्म, उसे कर्म नहीं करना। नेक्स्ट वन, उत्तम पुरुष बहुवचन संबंध कारक है, उत्तम पुरुष है, बहुवचन संबंध कारक कौन सा है? मैं मेरा उत्तम पुरुष होता है, और हम, मैं और हम आते हैं ना उत्तम पुरुष में, तो मैं और मेरा हो गया और उसकी कारक विभक्ति होगी, हम और हमारा हो गया, तो बहुवचन कारक कौन सा हो गया? हमारा, यानी कि सी ऑप्शन सही हो गया। नेक्स्ट अगला देखिएगा, जब बच्चे को प्रकृति से दूर रखा जाता है, ठीक है, रेखांकित शब्द में यहाँ पर कौन सा कारक आएगा? जब बच्चे को दोस्तों प्रकृति से दूर रखा जाए, अलगाव वाली तो बात है, ध्यानपूर्वक देना इसमें वैसे, ठीक है, जब बच्चे को प्रकृति से दूर रखा जाए, छत्तीस नंबर, और राइट आंसर रहेगा कर्म कारक, यानी बच्चे को, ठीक है, याद रखिएगा। अब दूरी वा, दूरी वाली बात मत लगा दीजिएगा भाई दूर हो रहा, नहीं नहीं, बिल्ली छत से कूद पड़ी में कौन सा कारक है? बिल्ली छत से कूद पड़ी, अब कूद गई तो कूद गई, वो ऊपर तो बैठेगी नहीं जाके, तो अलगाव वाली बात होगी, दूरी बन गई, यानी कि अपादान कारक सही है, बी ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट वन 38 नंबर, लड़का पेड़ से गिरा वाक्य में कारक बताइए। भाई लड़का पेड़ से गिर गया, अब जो गिर गया वो गिर गया, दूरी बना दी उसने, अब वो ऊपर तो जाके मतलब चुपकेगा नहीं, तो कौन सा हो जाएगा? अपादान कारक, यानी ए नंबर ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन 39, लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया, उपयुक्त वाक्य में कारक बताइए। लोगों ने शोरगुल करके डाकुओं को भगाया था, तो 39 नंबर राइट आंसर कौन सा रहेगा? कर्म कारक, यानी को भगाया तो को कारक विभक्ति किसकी है? कर्म की। नेक्स्ट, कारक के कितने भेद होते हैं? और आप मुझे नाम बताएंगे सभी कारकों के कमेंट करके। कारक के 8 भेद होते हैं, ठीक है, कर्ता कारक, कर्म कारक, ठीक है, संप्रदान कारक, और बहुत 8 कारक हैं, सभी के जो बचे हुए हैं सबके नाम बता दीजिए मुझे। नेक्स्ट देखिएगा अगला, ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे, यह वाक्य कैसा है? देखिए ईश्वर तुम्हें सफलता प्रदान करे, हम तुम्हारे लिए कुछ कर रहे हैं कामना, तो यानी कि हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, इच्छा कर रहे हैं अपनी, तो ए ऑप्शन से ये इच्छावाचक वाक्य, भाई ईश्वर तुम्हारा सफलता प्रदान करे तुम्हें। मेरा छोटा भाई प्रशांत धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, इस वाक्य में विधेय का विस्तार है, तो विधेय का विस्तार आपको बताना है। वाक्य के दो वो होते हैं, ठीक है, एक उद्देश्य और एक विधेय। तो राइट आंसर दोस्तों धार्मिक पुस्तकें क्या है दोस्तों इसमें, उसका विधेय है, ठीक है, पढ़ने का। नेक्स्ट अगला देखिएगा, रचना के आधार पर किए गए वाक्य के वर्गीकरण में इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है? रचना के आधार पर किए गए वाक्य के वर्गीकरण में से कौन सा प्रकार नहीं है? 43 नंबर, तो राइट आंसर दोस्तों आज्ञार्थक वाक्य, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये प्रकार किसी का भी नहीं है, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य और सरल वाक्य प्रकार है, ये नहीं है। नेक्स्ट, चाहो तो इस कलम से पूरी कहानी लिखो, इस वाक्य में कलम किस कारक में है? कलम से यानी किसी के द्वारा, यानी से, यानी कि फिर क्या हो गया, तो 44 नंबर का राइट आंसर हो गया दोस्तों सी ऑप्शन, करण कर्ता ने कर्म को करण से। नेक्स्ट नंबर, मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई, यह वाक्य कैसा है? भाई मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई, ये वाक्य कैसा है? 45 नंबर क्वेश्चन, तो भाई राइट आंसर दोस्तों ये वाक्य मिश्र वाक्य है, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट वन अगला क्वेश्चन, आपका जीवन मंगलमय हो, यह वाक्य किस प्रकार का है? आपका जीवन मंगलमय हो, यह वाक्य किस प्रकार का है? भाई आपका जीवन मंगलमय हो, हम आपके लिए इच्छा कर रहे हैं, कामना कर रहे हैं, तो इच्छावाचक यानी सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट वन 47 नंबर, मेरा भाई निशांत जासूसी पुस्तकें अधिक पढ़ता है, इस वाक्य में उद्देश्य का विस्तार विस्तार है। तो उद्देश्य का विस्तार क्या है दोस्तों? मेरा बड़ा भाई, ठीक है, मेरा बड़ा भाई। नेक्स्ट, और विधेय पूछता तो जासूसी पुस्तक है, यानी जासूसी पुस्तक है। नेक्स्ट, मैंने एक फूल देखा जो खिल रहा था, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य है, ठीक है, मैंने एक फूल देखा जो खिल रहा था, ठीक है, इसमें कौन सा दोस्तों जो है ये क्या है? तो राइट आंसर दोस्तों विशेषण उपवाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप जानते हैं कि ईमानदारी एक अच्छा गुण है, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य है। भाई ईमानदारी एक अच्छा गुण है, तो उनचास नंबर का संज्ञा उपवाक्य बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर लास्ट क्वेश्चन, जहाँ जहाँ वह गया उसका सम्मान हुआ, उपयुक्त वाक्य में रेखांकित वाक्य है। तो रेखांकित वाक्य दोस्तों क्या है? ये है क्रिया क्रिया विशेषण, यानी कि सी वाला ऑप्शन सही रहेगा। अब पचास क्वेश्चनों की आंसर की दोस्तों आप सभी को नीचे डाल के दे रखी है, पहले टेस्ट हल कीजिए फिर अपने आंसर मैच कर लीजिएगा। Thanks for watching, have a great day.